तो सभी CSC VLE के लिए काफ़ी अच्छी न्यूज़ आ रही है। अब आप लोग एक्सिस बैंक का बीसी पॉइंट ओपन कर सकते हो। यहाँ पे लगभग तीस हज़ार बीसी बनाए जाएंगे। अगर आप लोग भी इंटरेस्टेड हो एक्सिस बैंक का सीएसपी ओपन करने में तो दोस्तों आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए आज की इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये जो न्यूज़ आ रही है ये CSC के ऑफिशियल हैंडल से आ रही है। साथ ही साथ आप लोगों को बैंक मित्रा के पोर्टल में भी ये ऑप्शन मिल जाएगा। बैंक मित्रा को ओपन करने के लिए सबसे पहले तो आप लोगों को अपने डिजिटल सेवा पोर्टल में लॉगिन करना होगा और यहाँ पे सर्च का ऑप्शन मिलेगा। सिंपली आप लोग सर्च पे क्लिक करोगे और यहाँ पे आप लोग टाइप कर दोगे बैंक मित्रा। आप लोग जैसे यहाँ पे बैंक टाइप करोगे, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो एक्सिस बैंक का ऑप्शन आ चुका है। सिंपली आप लोग एक्सिस बैंक पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे बैंक मित्रा का ऑफिशियल पोर्टल ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो एप्लीकेशन फॉर एक्सिस बीसी, यानी कि कोई भी CSC VLE अगर एक्सिस बैंक का bc point open करना चाहता है तो उसी के लिए यहाँ पे ये नया ऑप्शन ऐड किया गया है। तो अभी आप लोगों को एक्सिस बैंक का बीसी पॉइंट मिल सकता है। अगर आप लोग एसबीआई का चूज कर लोगे तो एसबीआई का हो सकता है कि आप लोगों को अभी ना मिले, लेकिन दोनों का ही प्रोसेस सेम रहेगा। आप लोगों को सबसे पहले यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, सारा ही डिटेल्स आप लोगों को यहाँ पे फिल करना होगा। तो डिटेल्स कैसे फिल करना है इसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है कि किस प्रकार आप लोगों को बीसी पॉइंट मिल सकता है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, साथ ही सारा डिटेल्स आप लोगों को इस वीडियो में मिलेगा। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर चैनल में भी जाके आप लोग देख सकते हो। तो यहाँ पे जो अभी एक्सिस बैंक का बीसी पॉइंट मिल रहा है इसके लिए आप लोग कैसे रजिस्ट्रेशन करोगे तो उसके बारे में भी अब हम लोग बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप लोगों को सबसे पहले वीएलई रजिस्ट्रेशन करना होगा, जो कि आप लोग इस वीडियो को देख के कर सकते हैं। मेरा यहाँ पे ये कंप्लीटेड है। आप लोगों को Axis bank BC point apply करने के लिए सिंपली आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर एक्सिस बीसी पर क्लिक करना होगा और फिर यहाँ पे आप लोगों को चूज कर लेना होगा कि आप लोग क्या पहले से कोई बीसी पॉइंट ओपन करके रखे हुए हैं या फिर नहीं। तो आप लोगों को सिंपली यहाँ पे नो चूज करना होगा, क्योंकि अगर आप लोग यस चूज कर लोगे तो आप लोगों का आगे का प्रोसेस ये नहीं बढ़ेगा। आप लोग CSC से एक ही बीसी पॉइंट ओपन कर सकते हो। तो चलिए सिंपली हम लोग यहाँ पे नो पर क्लिक करेंगे और सबमिट पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आप लोगों को अपना सीएससी आईडी वेरीफाई करना होगा। यहाँ पे आप लोग जैसे सीएससी आईडी टाइप करोगे और कंटिन्यू पर क्लिक करोगे, ये ऑटोमेटिकली वेरीफाई कर लेगा कि क्या CSC से इसका कोई बीसी पॉइंट ओपन किया हुआ है या फिर नहीं। चलिए हम लोग यहाँ पे सीएससी आईडी फटाफट फिल करते हैं और कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं। कंटिन्यू पर जैसे आप लोग क्लिक करोगे आप लोगों के सामने axis bank bc registration का पेज आ जाएगा। यहाँ पे आप लोगों का नेम ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगा। सिंपली आप लोगों को स्टेट यहाँ पे चूज करना होगा, जिस भी स्टेट से आप लोग बिलोंग करते हो। सिटी आप लोगों को यहाँ पे अपना चूज कर लेना पड़ेगा, यानी कि सिंपली आप लोग अपना डिस्ट्रिक्ट चूज करोगे। फिर आप लोगों को ब्रांच नेम यहाँ पे सेलेक्ट करना पड़ेगा। जो भी आप लोगों का नजदीकी ब्रांच है वो आप लोग सेलेक्ट करोगे, वहीं से आप लोगों को बीसी पॉइंट मिलेगा। और फिर यहाँ पे ब्रांच कोड ऑटोमेटिकली आ जाएगा। सिंपली आप लोगों को मोबाइल नंबर यहाँ पे फिल करना है और फिर आप लोगों को डिस्टेंस यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है कि आप लोगों के ब्रांच से कितना दूरी पे आप लोग बीसी पॉइंट ओपन करना चाहते हो। और यहाँ पे पूछा जा रहा है कि एक्सिस बैंक में कोई भी अकाउंट आप लोगों का ओपन किया हुआ है या फिर नहीं। तो कोई भी एक्सिस बैंक का अकाउंट है तो आप लोग सिंपली यस को चूज करोगे। अगर एक्सिस बैंक में कोई भी अकाउंट नहीं है तो आप लोग सिंपली नो को सेलेक्ट करोगे।
और फिर यहाँ पे आप लोगों को कंसेंट दे देना है। ये कंसेंट यही कहता है कि आप लोगों ने जो भी डिटेल्स फिल किया है वो सारा सही सही फिल किया है। और फिर आप लोगों को सबमिट पर क्लिक करना पड़ेगा। सबमिट पर जैसे आप लोग क्लिक कर दोगे, आप लोगों का एप्लीकेशन सक्सेसफुली फॉरवर्ड कर दिया जाएगा आप लोगों के डिस्ट्रिक्ट हेड के पास। और फिर आपका बीसी पॉइंट का प्रोसेस आगे बढ़ जाएगा, जो कि डीएम के द्वारा ही किया जाएगा। और साथ ही साथ मैं आप लोगों को ये भी चीज बता देता हूँ कि आप लोग अगर बीसी पॉइंट ओपन करना चाहते हो एक्सिस बैंक का, तो आप लोगों को IIBF का सर्टिफिकेट होना जरूरी है। आप लोग IIBF का सर्टिफिकेट कैसे पा सकते हो उसके लिए हमारे चैनल में ऑलरेडी वीडियो बना हुआ है। आप लोग यहाँ पे सिंपली सर्च कर लोगे IIBF BC exam तो आप लोगों को वीडियो मिल जाएगा, या फिर मैं डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक दे दूंगा। और साथ ही साथ अगर आप लोग कोई भी बीसी पॉइंट, कोई भी CSP पॉइंट चला रहे हैं किसी भी बैंक का हो, तो वो आप लोगों को नहीं चलाना है, तभी जाके आप लोगों को एक्सिस बैंक का बीसी पॉइंट मिलेगा। अभी जो नया अपडेट आया है एक्सिस बैंक का बीसी पॉइंट आप लोग ओपन कर सकते हो, इसके बारे में कंप्लीट डिटेल्स आप लोगों को मिल गई होगी। आप लोगों को सबसे पहले अपना VLE registration करना पड़ेगा, फिर जाके आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर एक्सिस बीसी का रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो इन दोनों का रजिस्ट्रेशन का पूरा प्रोसेस मैंने आप लोगों को बता दिया। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे ऐसे ही नए अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा एंड गुड बाय दोस्तों।